इस कहानी की शुरुआत में हम फ्लोरिडा में रहने वाले कुछ बच्चों को देखते हैं जो गर्मी की छुट्टियां खत्म होने के बाद वापस से स्कूल जाने की तैयारियों में थे। दरअसल ये सभी बच्चे अब अपने फिफ्थ स्टैंडर्ड में चले गए थे, इसलिए वो अपनी नई क्लास के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे और तैयार होकर अपने स्कूल के लिए निकल पड़ते हैं। अगले सीन में हम लियोनार्डो नाम के एक लिजार्ड और वेक्टर नाम के एक टर्टल को देखते हैं, जो पिछले कई सालों से स्कूल के फिफ्थ क्लास में पेट एनिमल थे और उन्होंने अब तक फिफ्थ स्टैंडर्ड के बैच के बहुत सारे बच्चों और टीचर को देखा था, इसीलिए उन दोनों को लाइफ का काफी अच्छा नॉलेज था। लियो और वो टर्टल भी बच्चों की तरह ही फिफ्थ क्लास के नए बैच के बच्चों के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड थे, क्योंकि समर हॉलीडे के दौरान वो दोनों भी काफी बोर हो गए थे अकेले। अब सभी बच्चे जब समर हॉलीडे खत्म करके अपने नए क्लास में पढ़ने आते हैं तो लियो और वो टर्टल बच्चों को और उनके बिहेवियर को देखकर उन्हें जज करने लगते हैं और आपस में खूब मस्ती करते हैं, क्योंकि वो दोनों काफी अच्छे दोस्त भी थे। फिफ्थ क्लास की क्लास टीचर मिस सलीना सभी बच्चों को बताती है कि इस बार भी उनके स्कूल में एक कंपटीशन किया जाएगा, जिसमें जीतने वाली क्लास के बच्चों को मैजिक लैंड पार्क में स्पेशल डे ट्रिप पर ले जाया जाएगा। मिस सलीना की बातें सुनकर सारे बच्चे बहुत खुश होते हैं और वो मिस सलीना को काफी पसंद भी करते थे, क्योंकि वो अपने क्लास के बच्चों से बहुत ज्यादा प्यार करती थी और उन्हें कभी भी पनिशमेंट नहीं देती थी। अब रात में जब पेरेंट्स मीटिंग में सभी बच्चों के पेरेंट स्कूल आते हैं तो सभी अपने में ही बिजी होते हैं। स्कूल के प्रिंसिपल सारे पेरेंट्स को बताते हैं कि मिस सलीना प्रेग्नेंट है, इसीलिए वो कुछ महीनों की छुट्टी पर जा रही है। वहाँ स्कूल के प्रिंसिपल सारे पेरेंट्स को बताते हैं कि मिस सलीना प्रेग्नेंट है, इसलिए वो कुछ महीनों की छुट्टी पर जा रही हैं और अब वो अपने बच्चे को जन्म देने के बाद ही वापस आएगी। और उनकी गैर मौजूदगी में दूसरी टीचर जिसका नाम मैलकेन है वो बच्चों को पढ़ाएंगी। बच्चों के पेरेंट्स को प्रिंसिपल की ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आती, क्योंकि उनके बच्चे मिस सलीना को ही पसंद करते थे और उनके अलावा स्कूल में पढ़ाने आई सारी टीचर काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट थी। पेरेंट्स मीटिंग के बाद जब दो पेरेंट्स लियो और टर्टल के एक्वेरियम के पास होते हैं तो आपस में बात करते हैं कि उनके हिसाब से लियो जल्द ही मरने वाला है, क्योंकि एक छिपकली की लाइफ सिर्फ 75 साल की होती है। लियो को पता नहीं था कि वो अभी कितने साल का है, इसीलिए वो अपनी पुरानी यादों की मदद से ये पता लगाने में कामयाब रहता है कि वो उस क्लासरूम में 1949 में आया था, लेकिन वो ये कैलकुलेट नहीं कर पा रहा था कि 1949 से अब तक यानी कि 2023 तक वो कितने साल का हो गया। वो कैलकुलेशन करके अपनी रियल एज का पता लगाने के लिए क्लासरूम में इमरजेंसी अलार्म प्रेस कर देता है, ताकि इमरजेंसी अलार्म से डरकर टीचर उसे और स्कूल के बाकी पेट एनिमल को स्कूल के ग्राउंड में ले जाए और वहां लियो दूसरे क्लास के पेट एनिमल से कैलकुलेट करा के अपने रियल एज का पता कर सके। और होता भी बिल्कुल वैसा ही है जैसा उसने सोचा था। इमरजेंसी अलार्म की वजह से स्कूल के स्टाफ लियो और बाकी पेट एनिमल को स्कूल के ग्राउंड में एक जगह पर रख देते हैं, जिसके दौरान लियो एक रैबिट से अपनी एज कैलकुलेट करा के ये पता लगा लेता है कि उसकी उम्र 74 ईयर हो चुकी है और वो जल्दी 75 का होने वाला है। वो ये जानकर बहुत दुखी होता है क्योंकि अब वो एक साल के बाद मरने वाला था और अभी तक उसने अपनी जिंदगी को खुलकर जिया भी नहीं था। अब क्लास में बच्चों की नई टीचर मिस मैकलिन भी आ जाती है, जो क्लास की पुरानी टीचर मिस सलीना को क्लास से बाहर करके काफी स्ट्रिक्टली तरीके से बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट कर देती है। वो एक बहुत ही पुराने ख्यालों की टीचर थी, जिन्हें बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं थे और वो बच्चों को बुरी तरह से टॉर्चर करती थी। वो क्लास में सभी बच्चों को बताती है कि हर दिन एक बच्चा क्लास के पेट एनिमल लियो और टर्टल को अपने साथ घर ले जाएंगे और अगले दिन सही सलामत उन्हें वापस लेकर आएंगे। लेकिन मिस मैकलिन के पूछने पर कोई भी बच्चा लियो और टर्टल को अपने साथ घर ले जाने के लिए राजी नहीं था। लेकिन समर नाम की एक लड़की जो काफी ज्यादा बोलती थी और उसके पेरेंट्स काफी ज्यादा अमीर थे, वो लियो को अपने साथ घर ले जाने के लिए राजी हो जाती है। और लियो भी ये देखकर बहुत खुश होता है क्योंकि इस दौरान वो समर के घर से भागकर अपनी बची हुई लाइफ को आजाद होकर जी सकता था। समर लियो को अपने घर ले जाने के बाद अपनी फैमिली के साथ मस्ती करने में बिजी हो जाती है और इस दौरान जब लियो खिड़की से बाहर देखता है तो बहुत खुश होता है और अपने पिंजरे से बाहर निकलकर खिड़की की तरफ आगे बढ़ने लगता है। अब देखते ही देखते सुबह से शाम और शाम से रात हो जाती है, लेकिन लियो अपनी स्लो स्पीड की वजह से खिड़की तक नहीं पहुंच पाता। अब समर जब अपने कमरे में आती है तो वो लियो को उसके पिंजरे में ना पाकर परेशान हो जाती है। इस दौरान लियो जब इधर नीचे गिरता है तो वो गलती से थोड़ा जोर से बोल देता है, जिससे समर को पता चल जाता है कि लियो उससे बात कर सकता है और वो डर कर चिल्लाने लगती है। लियो किसी तरह उसे शांत कराता और उसे समझाता है कि अगर वो इसके बारे में किसी और को बताएगी तो साइंटिस्ट उस पर अजीब तरह के एक्सपेरिमेंट करने लगेंगे, जिससे उसकी मौत हो जाएगी और वो सिर्फ समर से ही बात कर सकता है क्योंकि समर एक स्पेशल लड़की है। लियो की बात सुनकर समर शांत हो जाती है और ये जानकर काफी खुश थी कि वो एक स्पेशल लड़की है, जिसकी वजह से लियो उससे बात कर पा रहा है। अब समर अपनी आदत की वजह से अपनी और अपनी फैमिली की तारीफ करने लगती है और वो लियो के सामने काफी देर से बोलती ही जा रही थी। लियो अब तक समझ चुका था कि समर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि वो जब भी किसी से बात करती है तो वो अगले व्यक्ति की बात को सुने बिना ही बोलते जाती है, जिससे स्कूल के बच्चे समर को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते और इसी वजह से स्कूल में उसका एक भी दोस्त नहीं है। अब समर भी इस बात को एक्सेप्ट कर लेती है कि उसके लगातार बोलने की वजह से ही उसके क्लासमेट उसे पसंद नहीं करते, जिसका उसे बहुत दुख है। लियो उसे समझाता है कि कोई भी परफेक्ट नहीं होता और वो समर को एक आइडिया देता है कि जब वो किसी से बात करना शुरू करे तो वो सामने वाले से एक सवाल पूछ ले जिससे उसे अच्छा लगेगा। अब समर और लियो जल्दी एक अच्छे दोस्त बन गए थे क्योंकि समर अपनी सारी प्रॉब्लम लियो के साथ शेयर कर सकती थी। अगले दिन वो लियो को वापस से क्लास में ले जाकर उसके पिंजरे में रख देती है। लियो को वापस देखकर लियो का फ्रेंड टर्टल पूरी तरह से हैरान था क्योंकि वहां पर लियो काफी ज्यादा खुश लग रहा था। अब मिस मैकलिन जब क्लास में वापस से पढ़ाने आती है तो वो सभी बच्चों को अपना लैपटॉप बंद करके मोटी मोटी किताबें पढ़ने को देती है, जिससे सारे स्टूडेंट्स बहुत दुखी होते हैं क्योंकि मिस मैकलिन के आने से उनका स्टडी करना और भी टफ हो गया था। मिस मैकलिन जब स्टूडेंट से पूछती है कि आज पेट को कौन अपने घर ले जाएगा तो समर एक बार फिर से लियो को अपने घर ले जाने के लिए अपना हाथ उठाती है, लेकिन मिस मैकलेन इससे साफ साफ मना कर देती है, क्योंकि एक स्टूडेंट सिर्फ एक बार ही किसी पेट को अपने घर ले जा सकता था। इसीलिए अब इलाई नाम का एक लड़का लियो को अपने साथ घर ले जाने के लिए राजी होता है। वो जब लियो को अपने घर ले जा रहा था तो समर इलाई के पास जाती है और उससे उसके घर आकर लियो के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए पूछती है। इलाई तो इसके लिए राजी था, लेकिन उसका ड्रोन हर समय उसके साथ ही रहता था और उसका ख्याल रखता था। वो समर को इलाई से दूर कर देता और इलाई को मास्क लगाकर कार में बिठा देता है। दरअसल इलाई का ड्रोन काफी ज्यादा एडवांस था, जो हर समय इलाई के साथ ही रहता था और उसका ख्याल रखता था, लेकिन अब वो भी अपने ड्रोन से काफी ज्यादा तंग आ गया था। वो जब अपने घर पर होता है तो वहाँ पर भी उसका ड्रोन उसे हेलमेट और सेफ्टी सूट पहना कर रखता है, जिससे उसके घर आया उसका फ्रेंड ड्रोन से डर कर अपने घर वापस चला जाता है। मौका पाकर लियो किसी तरह इलाई के घर से भागने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाता और इस दौरान उसकी पूंछ भी कट जाती है। लेकिन इलाई का डॉग लियो की जान बचा लेता है, क्योंकि जब लियो इलाई की डॉग से बात कर रहा था तो वहां पर इलाई भी आ जाता है, जो लियो को अपने डॉग से बात करता हुआ देखकर पूरी तरह से हैरान था। अब इससे पहले कि इलाई इसके बारे में अपने पेरेंट्स को बताता या फिर इलाई का ड्रोन वहां पर आता, लियो किसी तरह उसे शांत कराता और उसे ये विश्वास दिलाता है कि वो उससे इसीलिए बातें कर पा रहा है क्योंकि वो एक बहुत स्पेशल लड़का है। इलाई ये जानकर बहुत खुश होता है और जल्दी वो दोनों एक अच्छे दोस्त बन जाते हैं। उससे बात करके लियो को पता चलता है कि इलाई अपने ड्रोन से बहुत प्यार करता है, लेकिन वो उसके एक्स्ट्रा सेफ्टी फ्रेंडली होने की वजह से काफी ज्यादा परेशान भी है और उस ड्रोन की वजह से ही वो बाकी बच्चों की तरह खुलकर जी नहीं पा रहा। इसीलिए लियो उसे एक आइडिया देता है कि वो अपने प्यारे ड्रोन को एक लेटर लिखे और उसे बताए कि किस प्रकार वो उसके एक्स्ट्रा फ्रेंडली होने की वजह से बहुत दुखी है और अपनी लाइफ को खुलकर नहीं जी पा रहा। इलाई ऐसा ही करता है और जब उसका ड्रोन उसके लेटर को पढ़ता है तो उसे अपनी गलती का एहसास होता है और वो इलाई से नाराज होकर उसके सामने खुद को डस्टबिन में डालने की कोशिश भी करता है। इलाई अपने ड्रोन को ऐसा करता देखकर हैरान था, लेकिन लियो उसे समझाता है कि ड्रोन उसके सामने ये सब नाटक कर रहा है और कुछ देर के बाद वो खुद ही ठीक हो जाएगा। अब क्योंकि इलाई का ड्रोन उसके साथ नहीं था, इसीलिए वो लियो के साथ मिलकर खूब मस्ती करता है। अगले दिन वो लियो को वापस से क्लास में ले आता और काफी ज्यादा खुश लग रहा था। लियो का फ्रेंड टर्टल ये देखकर पूरी तरह से हैरान था कि आखिर लियो को अपने साथ ले जाने वाले बच्चे वापस आने के बाद खुश क्यों होते हैं और लियो को बेस्ट क्यों बताते हैं। अब मिस मैकलिन जब हर दिन की तरह बच्चों से पूछती है कि आज पेट्स को कौन घर ले जाएगा, तो इलाई और समर दोनों ही लियो को अपने घर ले जाने के लिए अपना हाथ उठाते हैं, लेकिन रूल की वजह से मिस मैकलिन उन दोनों को ही मना कर देती है और आज जेडा नाम की एक लड़की लियो को अपने साथ घर ले जाती है। जेडा के डैड एक डॉक्टर थे और उनकी फैमिली शहर के सबसे अमीर फैमिली में से एक थी, इसीलिए जेडा हर समय दिखावा करती थी और परफेक्ट अमीर लोगों के साथ रहना पसंद करती थी। और उन दोनों की तरह ही जेडा को भी जल्दी लियो की सच्चाई पता चल जाती है कि वो बोल सकता है, लेकिन लियो किसी तरह उसे भी ये बात किसी और को बताने से रोकता है और उसे भी ये विश्वास दिलाता है कि वो एक स्पेशल लड़की है जिसकी वजह से लियो उससे बात कर पा रहा था। लियो को जेडा की प्रॉब्लम के बारे में पता था कि वो काफी ज्यादा दिखावा करती है, जिसकी वजह से लोग उसे पसंद नहीं करते और इसीलिए वो उसको दिखावा करने से मना करता और सभी से अच्छे से बात करने की कहता है ताकि लोग उसे पसंद करें। लियो की बात सुनकर जेडा को अपनी गलती का एहसास होता है और वो लियो से अपने बिहेवियर में बदलाव लाने का वादा करती है। लियो के कहने पर जेडा अपने स्कूल के सारे क्लासमेट को अपने बर्थडे पार्टी पर इनवाइट करती है और सभी से अच्छे से बात करती है, जिससे उसके क्लासमेट उसके इस बिहेवियर से बहुत खुश होते हैं। जेडा के डैड ने उसके बर्थडे को अच्छा बनाने के लिए बहुत से जानवरों को भी अपने घर पर लाया था ताकि उसके फ्रेंड्स और पार्टी में आए मेहमानों को अच्छा लगे। अब लियो जब पार्टी में लाए गए जानवरों से बात करता है तो उसे पता चलता है कि वो सभी काफी ज्यादा दुखी हैं और एक आजाद जिंदगी जीना चाहते हैं। लियो ये जानकर जेडा को किसी तरह सारे जानवरों को आजाद कराने के लिए राजी करा लेता है। अब जेडा जब अपने स्कूल फ्रेंड्स के साथ मिलकर किसी तरह सारे जानवरों को आजाद कर देती है और वो सभी जेडा के घर और गार्डन में इधर उधर भागने लगते हैं। जेडा और उसके फ्रेंड्स ये देखकर बहुत खुश होते हैं और वहाँ पर खूब एंजॉय करते हैं। बाकी जानवरों को वहाँ से भागते हुए देखकर लियो को एक आइडिया आता है और वो भी एक छोटे कद के हॉर्स की मदद से बबल पर बैठ के वहाँ से जंगल की तरफ जाने लगता है ताकि वो अपनी बची हुई जिंदगी आज़ादी से जी सके। लियो को गार्डन में ना पाकर जेडा और उसके फ्रेंड चारों तरफ लियो को ढूंढने लगते हैं क्योंकि वो लियो से बहुत प्यार करते थे। लियो जब जेडा और उसके फ्रेंड्स को अपने लिए परेशान होता हुआ देखता है तो वो चाहकर भी वहां से भाग नहीं पाता और वापस से बच्चों के पास आ जाता है। अगले दिन जेडा एक बार फिर से लियो को उसके पिंजरे में रख देती है और अब क्लास के सभी बच्चे लियो से बहुत प्यार करने लगे थे। लियो के फ्रेंड टर्टल को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर बच्चे लियो को इतना पसंद क्यों कर रहे हैं। अब क्योंकि लियो ने क्लास के बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया था, इसीलिए वो खुशी से स्टडी कर रहे थे और उनकी एक्स्ट्रा एक्टिविटी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी, जिससे उनके पेरेंट्स और स्कूल के प्रिंसिपल पूरी तरह से हैरान थे और वो इन सब का क्रेडिट मिस मैकलिन को दे रहे थे। मिस मैकलिन भी ये देखकर पूरी तरह से हैरान थी और साथ ही काफ़ी खुश भी थी क्योंकि पहली बार प्रिंसिपल और पेरेंट्स उनकी तारीफ कर रहे थे। बच्चे स्कूल से घर जाने के पहले लियो को खाने के लिए बग्स और कीड़े देकर जाते थे और साथ ही उन्होंने लियो को कॉल से बात करने के लिए एक स्मार्टफोन भी दिया था। एक दिन लियो के फ्रेंड टर्टल को लियो की सच्चाई का पता चल जाता है कि वो रूल तोड़कर बच्चों से बात करता है और उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करता है और उसी की वजह से बच्चे उसे इतने ज़्यादा पसंद करने लगे हैं। क्लास में जब सारे बच्चे लियो को अपने साथ घर ले जाने के लिए आपस में झगड़ रहे थे तो एंटोनी नाम का एक लड़का लियो को अपने घर ले जाने के लिए खड़ा होता है क्योंकि वो अभी तक एक बार भी लियो को अपने घर पर नहीं ले गया था। एंटोनी एक बहुत बुरा लड़का था जो बाकी बच्चों को बुली करता था, इसीलिए लियो उसके साथ जाने से डर रहा था। लेकिन लियो का फ्रेंड टर्टल भी किसी तरह छुपकर लियो के साथ एंटोनी के घर पर आ जाता है और लियो की तरह ही एंटोनी की प्रॉब्लम सॉल्व करके उसका फेवरेट बनने की कोशिश करता है। टर्टल को बोलता देखकर एंटोनी काफी ज्यादा डर गया था, लेकिन टर्टल किसी तरह उसे शांत कराता और उसके अजीब से सवालों का गलत सही जवाब देकर उसे शांत कराने की कोशिश करता है। टर्टल के जवाब से एंटोनी पूरी तरह से सेटिस्फाई नहीं था, इसीलिए आखिरकार लियो को ही उसके पास जाना पड़ता है और वो एंटोनी के सवालों का सही जवाब देता है और साथ ही वो एंटोनी को एक अच्छा लड़का बनने के लिए मोटिवेट भी करता है। क्लास के सभी बच्चे अब लियो के काफी अच्छे दोस्त बन गए थे और उन सभी को ही ये लगता था कि लियो सिर्फ उनसे ही बात कर सकता है क्योंकि वो स्पेशल हैं, इसीलिए उन्होंने लियो को खुद से बात करने के लिए एक एक स्मार्टफोन भी दिया था। अब लियो के पास काफ़ी सारे स्मार्टफोन हो गए थे और वो काफ़ी मुश्किल से बच्चों से बात करके मैनेज करता था और किसी को पता नहीं चलने देना चाहता था कि वो सभी से बात करता है।
अब वो कंपटीशन भी काफ़ी करीब आ गया था जिसकी तैयारी क्लास के सारे बच्चे कर रहे थे, क्योंकि लियो ने उन सभी को मोटिवेट किया था कि वो मिलकर इस कंपटीशन को जीत सकते हैं। टर्टल को लियो की ये खुशी पसंद नहीं आती और वो लियो की फ़ोन से बात करते समय वीडियो बनाकर सभी को मोबाइल के ऊपर भेज देता है, जिससे सभी को पता चल जाता है कि लियो सिर्फ उनसे नहीं बल्कि सभी से बात करता है और उनमें से कोई भी बच्चा स्पेशल नहीं है। लियो बच्चों को समझाने की कोशिश करता है कि ऐसा करने के पीछे उसका कोई गलत इरादा नहीं था, बल्कि वो तो उनके लाइफ की प्रॉब्लम सॉल्व करके उन्हें खुश करना चाहता था। इस समय मिस मैकलिन भी क्लास में आ गई थी, जिसकी वजह से उन्हें भी पता चल जाता है कि लियो इंसानों से बात कर सकता है और उसके गाइडेंस से ही उनके क्लास के सारे बच्चे इतना बेहतरीन परफॉर्म कर रहे थे। अब क्लास से सभी बच्चों के जाने के बाद मिस मैकलिन खुद लियो के पास जाती है और उसे अपने साथ अपने घर पर ले आती है। मिस मैकलिन लियो से काफी ज्यादा गुस्सा थी क्योंकि लियो ने उनके जाने के बाद उनके स्टूडेंट से बात की थी। मिस मैकलिन से कुछ देर बात करने से लियो को पता चल जाता है कि मिस मैकलिन अपनी लाइफ में पूरी तरह से अकेली है और उन्हें कोई भी प्यार नहीं करता, जिसकी वजह से वो ऐसी बन गई। वो लियो को बताती है कि उन्हें बचपन में भी किसी से प्यार नहीं मिला और उन्होंने अपनी लाइफ का एक बड़ा हिस्सा सिर्फ स्टडी करने में गुजार दिया, जिसके बाद भी वो सिर्फ एक नॉर्मल सी टीचर बनकर रह गई। मिस मैकलिन की प्रॉब्लम जानने के बाद लियो अपने अनुभव से उन्हें भी एक अच्छी टीचर बनने की एडवाइस देता है ताकि स्टूडेंट्स और लोग मिस मैकलिन को भी प्यार करे। मिस मैकलिन भी लियो की बात समझ जाती है और वो अपने क्लास के स्टूडेंट के साथ अच्छे से बात करने का वादा भी करती है। अगले दिन जब वो अपने स्कूल में जाती है तो पहली बार स्टूडेंट से अच्छे से बात करती है, जिससे बच्चों को और उन्हें काफी अच्छा लगता है। क्लास के सारे स्टूडेंट्स लियो से बात किए बिना उसके गैर मौजूदगी में ही कंपटीशन में अच्छा परफॉर्म करते हैं और वो कंपटीशन जीत भी जाते हैं। मिस मैकलेन ने लियो को अपने साथ रखा था और वो कंपटीशन की सारी जानकारी लियो को बता रही थी, लेकिन जब उनकी क्लास के बच्चे कंपटीशन जीत जाते हैं और स्कूल के प्रिंसिपल के साथ ही पेरेंट्स भी क्लास के इस जीत के लिए मिस मैकलेन को क्रेडिट देने लगते हैं, जिससे मिस मैकलेन बहुत खुश होती है और जीत की ट्रॉफी को अपने पास ही रखने का फैसला करती है। वो ये नहीं चाहती थी कि किसी को भी पता चले कि उनके क्लास के बच्चों के कॉम्पिटिशन जीतने के पीछे लियो का हाथ है, इसीलिए वो लियो को लेकर अपनी कार से वहां से निकल जाती है और लियो को फॉरेस्ट में जाकर छोड़ देती है और वो उसे झूठ बोल देती है कि उनके क्लास के बच्चे कंपटीशन हार गए और वो सभी लियो से नफरत करते हैं। अगले सीन में हम बच्चों को देखते हैं जो क्लास में लियो को ना पाकर काफी ज्यादा परेशान थे। मिस मैकलेन जब क्लास में आती है तो वो सभी से झूठ बोल देती है कि लियो उन सभी को छोड़कर आज़ादी से अपनी लाइफ जीने के लिए चला गया और मिस मैकलेन ने खुद लियो की तरफ से एक झूठा नोट भी लिख दिया था। अब सभी बच्चों को विश्वास हो जाता है कि लियो उनको छोड़कर चला गया है, इसीलिए वो लियो के बिना ही मैजिक लैंड ट्रिप पर घूमने के लिए निकल पड़ते हैं। अब लियो के फ्रेंड टर्टल को भी अपनी गलती का एहसास हो चुका था कि उसने जेलस की वजह से अपने फ्रेंड लियो का साथ नहीं दिया, क्योंकि वो जानता था कि मिस मैकलेन झूठ बोल रही है और वो लियो को अपने साथ ले गई थी, इसीलिए वो टर्टल किसी तरह इलाई के ड्रोन को कमांड देकर अपने पास बुलाता है और फिर ड्रोन के साथ उड़ते हुए उस बस के पास आ जाता है जिससे मिस मैकलेन बाकी बच्चों के साथ ट्रिप पर जा रही थी। वहां पर वो सभी को मिस मैकलेन की सच्चाई बता देता है कि मिस मैकलेन ही लियो को अपने साथ ले गई थी और उन्होंने अब तक उनसे जो कुछ भी बोला है वो सब झूठ है। टर्टल की बात सुनकर सारे बच्चे गुस्से से मिस मैकलेन की तरफ देखने लगते हैं और अब मिस मैकलिन को भी सारा सच बताना पड़ता है कि उन्होंने ही लियो को जंगल में छोड़ा था क्योंकि वो उनके सक्सेस का क्रेडिट खुद लेना चाहती थी। अब मिस मैकलिन को अपनी गलती का एहसास हो गया था, इसीलिए वो बच्चों के साथ मिलकर लियो को वापस लाने का प्लान बनाती है। वो जब बस ड्राइवर को जंगल की तरफ ले जाने को बोलती है तो वो ऐसा करने से साफ साफ मना कर देता है, जिस बात पर गुस्सा होकर मिस मैकलिन किसी तरह बहुत मुश्किल से बस ड्राइवर को, जो बच्चों का गेम कोच था, उसे बस से बाहर निकालकर लियो को बचाने के लिए निकल पड़ती है। वहीं दूसरी तरफ जंगल में लियो को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था क्योंकि उसे जंगल के वातावरण में रहने का बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं था। अब लियो को जंगल में वो जानवर मिल जाते हैं जिनको उसने आजाद कराया था, इसीलिए वो सभी मिलकर लियो को जंगल में रहने में मदद करते हैं। और अब तक टर्टल भी ड्रोन के साथ जंगल में लियो को बचाने के लिए आ गया था, लेकिन उसे लियो मिलता नहीं। अब जब जंगल में लियो अपने से भी कुछ ज्यादा बूढ़े लिजार्ड से मिलता है तो उसे पता चलता है कि लिजार्ड सिर्फ पचहत्तर साल तक नहीं बल्कि इससे भी काफी लंबे समय तक जिंदा रहते हैं, जिसे जानकर लियो बहुत खुश होता है। अब लियो और बाकी के जानवरों का सामना जब खतरनाक क्रोकोडाइल से होता है तो वो लियो को अकेला छोड़कर वहां से भाग जाते हैं। लेकिन इससे पहले कि वो क्रोकोडाइल लियो को कोई नुकसान पहुंचाते, वहां पर मिस मैकलिन भी बच्चों के साथ बस में बैठकर आ जाती है, जिससे वो क्रोकोडाइल डरकर भाग जाते और बचे हुए क्रोकोडाइल को मिस मैकलिन और ड्रोन मारकर वहां से भगा देते हैं। लियो वापस से बच्चों से मिलकर बहुत खुश होता है और अब वहां पर वो टर्टल भी आ जाता है जो लियो से मिलकर बहुत खुश था और वो दोनों वापस से एक अच्छे दोस्त बन जाते हैं। और इसके बाद लियो और टर्टल वापस से क्लास में रहने लगते हैं और सभी बच्चे खुशी खुशी फिफ्थ स्टैंडर्ड को क्वालिफाई करते हैं। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा ले।